हेलो स्टुडेंट्स, माईशल्फ काब्य विर्थरे, आज आपका फिर से ओलाइन क्लासेज में शागत हैं, तो प्यारे बच्चों, कोरोना वाइनस की बचैसी, क्या है ना, आप लोगी पढ़ाई सचारू रूप से नहीं चल पा रही हैं, लेकिन आप लोग ओलाइन कहां उसका प्योग किया जाता है, तो ही, ही मीन्स क्या होता है, वह है, और सी मीन्स भी भाय होता, इसलिए हम ही और सी के बारे में पढ़ेंगे, कहां ही लगता है, और कहां सी लगता है, तो सब्स पहले पढ़ेंगे हम ही के बारे में, ही कहां लगता है, तो पुलिंग सब् जैसे कि pulling means क्या होता, अब ये समझो, जैसे pulling means होता, जैसे कोई लड़का है, कोई लड़का pulling हो गया, उसके साथ ही लगेगा, जैसे कि brother है, father है, friend है, इसके साथ ही लगता, जैसे कि example में, वह मेरा भाई है, तो भाई यहां, जो भाई है ना, तो वो हो गया pulling, तो उसके साथ लगेगा, he, तो यहां बनेगा, he is my brother, second है, वह मेरे पिताजी है, इसमें जो पिताजी आया है, वो भी pulling है, इसलिए यहां बनेगा, he is my father, इसमें भी लगेगा, he, क्योंकि यह pulling है, ऐसे ही, वह मेरे चाचाज तो प्यारे बच्चों आपने देखा कि भाई है पिता जी है चाचा जी है मित्र है इन सब के साथ ही आया क्योंकि यह सब पुलिंग सब्द है इसी के बाद देखेंगे हम सी का प्योग सी कहा लगता है तो स्त्रीलिंग सब के साथ सी का प्योग किया जाता है strilling means strilling क्या होता है strilling means कोई लड़की हो जैसी कोई लड़की है वो strilling होती जैसे कि example में वह मेरी बहन है तो बहन है जो वह एक लड़की है वो एक strilling है तो she is my sister क्योंकि ये बहन है ये strilling है इसलिए इसके साथ सी लगेगा र्वर सेगड एं वह मेरी माता जी है इसमें माता जी है न गोट सी इज माई मदर इसमें भी सी लगे इस पर अगला वह मेरी क्षाची जी है थेस्ट माई आंट अग्ला वह मेरी अध्यापिका है तो आपने देखा माता जी है चाची जी है अध्यापिका है बेहन है ऐसे ही स्त्री रिंग सब्दाते उसकी साथ सी का प्रयोग किया जाता है तो आप लोग से एक बार फिट से रवाइस करें और ध्यान से समझें और यह सारे वाग अपनी नोट बुक पर लिखें और उन्हें फिर से बनाएं जिससे आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा थेंक यू